राजस्थान में गर्मी के तेवर लगातार तीखे होते चले जा रहे हैं। गर्मी और लू ने जनजीवन को पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर दिया है। प्रदेश में लगातार बढ़ रहे तापमान से बाड़मेर में पारा 48 डिग्री सेल्सियस के पार जा पहुंचा है और इसके अलावा राजधानी जयपुर समेत प्रदेश के अन्य जिलों में पड़ रही भीषण गर्मी से तापमान में लगातार इजाफा हो रहा है। और इसी बीच मौसम विभाग ने प्रदेश के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में 2 से 3 डिग्री तक और बढ़ोतरी की संभावना जताई है। 25 मई से नौतपा की भी शुरुआत हो रही है। मौसम विभाग के 25 और 26 मई को पूरे प्रदेश में भीषण गर्मी को लेकर के अलर्ट जारी किया है। इन 2 दिन गर्मी सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है। प्रदेश में पड़ रही भीषण गर्मी और लू से लोग दोपहर में बाहर निकलने से गुरेज करने लगे हैं। सड़कें दोपहर में अब सूनी नजर आने लगी हैं। सूर्य के रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करते ही पृथ्वी का तापमान बढ़ जाता है और भीषण गर्मी का सामना करना पड़ता है। सूर्य जितने दिनों तक रोहिणी नक्षत्र में रहता है, पृथ्वी भी उतने ही दिनों तक अत्यधिक गर्मी का अनुभव करती है। ज्योतिषाचार्य पंडित परसोत्तम गौड़ ने बताया कि ज्येष्ठ माह के अगले दिन यानी कि 25 मई से नौतपा लगने जा रहा है। नौतपा के दौरान लगातार 9 दिन भीषण गर्मी पड़ती है।
बात करें नौतपा 9 दिन तक रहने वाला है, 25 मई से 2 जून तक रहने वाला है। ये साल 9 दिन का बहुत भयंकर प्रचंड गर्मी रहने वाली है और इसके बाद बरसात का भी बहुत अच्छा यहाँ संयोग दिखाई दे रहा है। सूर्य रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करते ही पृथ्वी का तापमान भयंकर बढ़ जाता है और ग्रीष्म ऋतु जैसी स्थिति दिखाई देती है। ज्येष्ठ मास में ये होता है। सूर्य जितने दिनों तक यहाँ रोहिणी नक्षत्र में रहेगा।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अनिल सेन हमसे लाइव जुड़ चुके हैं। अनिल, देखिए गर्मी जो है लगातार नए रिकॉर्ड बनाती हुई चली जा रही है और आम जनजीवन जो है अस्त व्यस्त नजर आने लगा है, क्योंकि रिकॉर्ड तोड़ गर्मी यहाँ पर पड़ती हुई दिखाई दे रही है। आगे नौतपा भी लगने वाला है। सूर्य जो है रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करेगा और सूर्य की जो किरणें हैं इन 9 दिनों में पृथ्वी पर सीधा पड़ती हैं। तो जब गर्मी अभी से नए रिकॉर्ड बना रही है तो मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर दिया है गर्मी को लेकर के कि इन 9 दिनों में भयंकर गर्मी पड़ने वाली है। तो क्या कुछ मौसम का मिजाज आगे रहने वाला है?
देखिए, खासतौर से मौसम का मिजाज बिगड़ा हुआ कहा जा सकता है और हम देख रहे हैं कि तापमान हर दिन नए रिकॉर्ड बना रहा है। दिन का तापमान छलांग लगा रहा है तो रात्रि का तापमान भी अगर देखा जाए तो वो भी सुकून देने वाला नहीं है, सुकून छीनने वाला उसको कहा जा सकता है। हम देख रहे हैं बाड़मेर में कल 48 डिग्री का टेम्परेचर रहा और उसके साथ साथ मौसम विभाग ने अलर्ट भी किया, आने वाले 2-3 दिन के अंदर 2 से 3 डिग्री और बढ़ सकता है, यानी ये जो टेम्परेचर है ये 50 डिग्री के आसपास जा सकता है। इसकी पूरी पूरी संभावना यहाँ पर नजर आ रही है। 25 मई से नौतपा जो है वो यहाँ पर शुरू होने जा रहा है और इस नौतपा के दौरान अक्सर देखने में आता है कि गर्मी जो है और तेज कहीं ना कहीं पड़ती है, सीधी किरणें जो सूरज की हैं वो धरती पर आती हैं। तो यहाँ से जो एक तरह से अलर्ट जो है मौसम विभाग ने भी किया है। हमने देखा कि जैसे ही टेम्परेचर का रिकॉर्ड टूटता हुआ नजर आया, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने चिकित्सा महकमा हो, ऊर्जा विभाग हो, तो तमाम डिपार्टमेंट्स को, यहाँ तक कि पेयजल डिपार्टमेंट्स को भी जो है हिदायत देते हुए तमाम अधिकारियों की छुट्टी वहाँ पर रद्द की थी और उसके साथ साथ व्यवस्थाएं दुरुस्त रहें, कंट्रोल रूम की स्थापना वहाँ पर की। आम जनता, आम पब्लिक, हर नागरिक अपनी समस्या कहाँ रिकॉर्ड करवा सकता है, किसके पास कह सकता है, उसके लिए कंट्रोल रूम वहाँ पर चालू किया गया और तमाम डिपार्टमेंट्स को, विभागों को हिदायत भी दी गई है कि वो किसी तरह की लापरवाही नहीं बरतें, जैसे भी हो तो जो व्यवस्थाएं हैं उनको सुचारू रूप से रखें। हमने देखा पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी आम जनता से अपील की है कि वो दोपहर के समय में घर से बाहर निकलने में परहेज करें, लेकिन अगर किसी कामवश उनको घर से बाहर जाना पड़ रहा है तो वो हिदायत भी बरतें। और इसके साथ साथ प्रशासनिक स्तर पर जो जाब्ते हैं, इंतजाम हैं, उनको लेकर भी सरकार से भी अपील की है कि जो व्यवस्थाएं हैं उनको दुरुस्त रखा जाए ताकि कभी इमरजेंसी की जैसी स्थितियां हों तो वहां पर तुरंत तुरंत के अंदर कार्रवाई वहां पर की जा सके। जो भी व्यवस्थाएं दुरुस्त करनी हो उनको तुरंत एक क्लिक के आधार पर जो है वो व्यवस्थाएं वहां पर की जा सके। तो इसी को देखते हुए हम देख रहे हैं कि विभागों को अलर्ट कर दिया गया है। हम देख रहे हैं लगातार सरकार भी अपने स्तर पर मॉनिटरिंग वहां पर कर रही है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की पूरी निगाहें वहां पर जो वो बनी हुई हैं। महकमा जो है, अगर चिकित्सा महकमा के देखें, डॉक्टर विशेषज्ञ अपने अपनी गाइडलाइन जारी करने के साथ साथ अस्पतालों में जो आउटडोर बढ़ रहा है उसको भी मैनेज करने में जुटे हुए हैं। पेयजल सप्लाई की अगर देखी जाए तो वहाँ पर व्यवस्थाएं दुरुस्त की जा रही हैं। हम देख रहे थे पिछले दिनों से कटौती चल रही थी, लेकिन अब थर्मल पावर प्लांट जो है वो कुछ काम कर रहे हैं, कुछ जगहों पर काम आने वाले दिनों में शुरू हो जाएगा। तो बिजली कटौती भी नहीं हो, क्योंकि अगर ऐसे मौसम में, ऐसे माहौल में अगर बिजली कटौती होती है तो ये कहीं ना कहीं टेंशन देने वाली होती है। तो जो व्यवस्थाएं हैं दुरुस्त कर ली गई हैं, सरकार के स्तर पर पूरे प्रयास हैं कि आम जनता को किसी भी तरह से ये जो तापमान से बेचैन है, आम जनता परेशान है, उसको राहत कैसे दी जा सकती है।
जी अनिल, मौसम का मिजाज से अवगत करवाने के लिए धन्यवाद।